खानून की किताम में अगर इंसानियत के लिए दर्वाजे खुले हो तो सजा वेक्ते के द्वारा किये गए अपराद के अकॉर्ण की जाती है लेकिन जब सजा का पैमाना मन माफिक हो तो थोड़े से अपरात के लिए भी दी जाने वाली सजा इंसानेत के सारी सीमाई क्रॉस कर जाती है मानवता के लिए सारे दर्वाजे बंध हो जाते हैं आज हम बात कर रहे हैं दुनिया के अलग-अलग कोनों में सजा के कुछ उन प्रावधानों के बारे में जो राजाओं महाराजाओं के द्वारा तै किये जाते थे जिसके बारे में सुनकर आज भी रोंगते खड़े हो जाते हैं हमारा आज का वीडियो आखिर तक बो लोग जरूर देखें जिन में सच को सुनने और सहन करने के हिम्बत है बच्चे मानसिक रूप से कमजोर लोगों और जो कमजोर दिलवाले लोग हैं वो एक बार विचार कर लें वीडियो को जानकारे के दिश्टी काउन से देखना ठीक है इसलिए से के अवल इनफॉर्मल वीडियो समझेगा तो इससे वो अपना मनुरंजन किया करते थे अपराद कई तरह के हो सकते थे राजदंदर के अन्याय के खिलाफ आवाज उठाना भी अपराद हो सकता था ऐसे अपराद ही जो अपराद करने के बाद अपना गुनाह छुपा ले जाते हैं उनसे पूचताज के लिए इस आईरन चेयर या चाइनीज चेयर का इस्तिमाल किया जाता था देने का ये तरीका डेंजुरस है उतना ही एमान वे भी एक ऐसी कुरसी थी जिसमें बैठने के साथ साथ पीछे टिकर बैठने जाने की बीच वाली जगे हाथ रखने की जगे पर नुकिले लॉक वाली पीतल की कीले लगी थी जिनका साइज छोटा और बड़ा रखा गया था जब किसी वेक्ति को पूचताज के लिए गिरिफतार करके लाया जाता तो उसे इसी चेयर पर बैठा दिया जाता था इसके बाद नीचे से आग लगा दी, खीले गर्म होती और उस आदमी के शरी को पकाना शिरू कर देती उसे जब तक बैठा कर रखते थे जब तक कि वो सक्चाए न बता दे अगर वो वेक्ति निर्दोष्थ होता था तो उसे छोड़ भी दिया जाता था लेकिन आप समझ सकते हैं ऐसी एक चेयर में 500 से लेकर 1500 सीटे होती है और बैठने के बाद किसी का जिन्दा बचपाना बहुत मुश्किल है प्राचीन ग्रीस में सजा देने का ये तरीका अपनाया डेंजिरस है उतना ही दिल देला देने वाला भी इसमें ब्रोंज मैडल का एक बहुत बड़ा सा बैल होता था जो उपर यानि अपनी पीट की तरफ से खुल जाता था अपराधी को पकड़ कर इस बैल के भीतर रख दिया जाता था फिर नीचे से आग लगा दी जाती थी अब आप समझ सकते हैं कि भीतर पहुँच चुके इंसान की क्या हालत होती थी जब उस इंसान की चीखे निकलती थी तो इस बैल के मूँ में कुछ ऐसी डिवाइस लगी थी कि उसकी चीखे किसी म्यूसिकल इंस्टूमेंट से निकलने वाली आवास की तरह सुनाई देती थी आदमी के जलने से जो धुँआ निकलता था उसमें बदमू ना हो इसके लिए कुछ सुगंधित परफ्यूम जाता था जिससे कि वहाँ से निकलने वाला धुआ खुशबुदार रहे जिस वेक्तिने इसकी कोच की थी उसने जब इसे राजा के सामने रेप्रेजेंट किया तो उसे लगा कि राजा फैलारिस इसे नाम देंगे लेकिन राजा ने तो सबसे पहले इसे ही उस बैल की भीतर डाल दिया जब वो मरने लगा तो उसे राजा ने बाहर निकाल लिया लेकिन बाहर निकालने के बाद भी उसे मरवा धिया इसे ब्राँज या सिसिलियन बुल भी कहते हैं एक जंग की दोरान प्राचिन ग्रीक का राजा फैलारिस हार गया और उसे टेल मैथिस ने हराया था उसने हारे हुए राजा फैलारिस को भी ब्रेंच बुल की सजाई दी इस सजा की शिरुवात सत्रवी शताबदी में रोम में हुई थी जहां यॉरॉप में डच नेता डृड़्रिक सो ने कैदियो को सजा देने के लिए इस तरह के खतनाक तरह के की शिरुवात की थी एक ऐसी सजा थी जिसमें चुहे का इस्तिमाल बड़े ही खतरनाक तरह के से किया जाता था अपराधी को बैंच पर लिटा कर उसके हाथ पाओ बांग दिये जाते थे और फिर उसके पीच के उपर एक लोहे का पिंजरा रख दिया जाता था लोहे के एक पिंजरे में एक चुहा मौजूद होता था और पिंजरे के उपर जलती हुई आग का एक बरतन रख दिया जाता था जिसके वच्चे से पिंजरा गर्म होता था और चुहे को गर्मी लगती थी ऐसी सिचुएशन में चुहा पिंचरे से निकल कर भागने के लिए आदमी के शरी को ही कुतरना शिरू कर देता था एलिजबेथ डूक की रोमन कैथोलिक नामक राइटर ने ये आरोप लगाया कि टावर ओफ लंदन के नीचे थेमस पूरी तरह से अंधिरा कम रहा है बाद में कैदियों से सच उगलवाने के लिए भी इससी टक्निक का इस्तिमाल किया जाने लगा चुहो द्वारा कुतर कर मारे जाने के भायनक सजा से डर कर अकसर अपराधी जूट बोलने के हिम्मत नहीं कर पाता था ये सजा पर्जियन अंपायर में दी जाती थी पांचवी शतापती में पर्जिन अम्पायर में दो भाई आपस में राज सिहासिल के निये युद्ध लड़ रहे थे ये घटना 401 बीजी की है जहां बड़ा भाई और सिसिस और छोटा भाई सायरस युद्ध के मैदान में आमने सामने थे ये लड़ाई क्यों नाक्षा में हो रही थी? इस लड़ाई में मिथिडीस नाम से एक ऐसा सैनिक लड़ रहा था जिसने गलती से अपने ही राजा सायरस की हत्या युद्ध के मैदान में कर दी इस प्रकार इस युद्ध में और सिसिस की जीत होती है मगर वो अपने ही राजा को मानने वाले सैनिक से कहता है कि वो दुनिया को कभी ये ना बताए कि सैनिक ने सायरस राजा को मारा है बल्कि ये कहे कि और सिसिस ने ही राजा को मारा है वो सैनिक ऐसा ही करता है लेकिन एक दिन नशे की हालत में उस सैनिक के मूँ से सचाए निकल जाती है और दुनिया को पता चल जाता है कि साइरस को राजा ने नहीं मारा बलकि उसने खुद ही मारा है इसके बाद तो उसे सैनिक की शामत आ जाती है राजा खुसे में आग बबूला हो जाता है और मैथी डिसको काफिर्स्म की सजा देता है इस सजा के तहत इस नाव में अपराधी को लटा दिया जाता था और उसके उपर से दूसरी नाव ढखती जाती थी अपराधी का सिर्फ बाहर होता था इसके साथ ही उसके दोनों हाथ पाउं भी बाहर होते थे और उपर वाली नाव अपराधी के उपर रख दी जाती थी ऐसा इसली किया जा रहा था कि अपराधी निकल कर भागना चाहे उसे सूरज की रोश्णी में रखा जाता था इसके बाद अपराधी के शरीर के ऊपर शहद और दूद मिला कर गिराया जाता था जिससे उसके शरीर पर मिठास चिपक जाती थी और साथ ही उसे शरीर और दूद भी पिलाया जाता था जिसकी वज़े से उसके शरीर से मिठास की गंद भैलने लगती है और कीडे मकोडे उसकी तरफ अट्रेक्ट होते हैं ये मक्षियां कीडे मकोडे चुहे गुनायगार को घेर कर उसके शरी को खाना शुरू कर देते थी इस तरह उस विक्ति को कई हफ्तों तक दूध और शेहत का घोल पिला कर जिन्दा रखा जाता था इस सजा के बारे में आज से साड़े 900 साथ पुराने एक किताब प्लुटोर्थ लाइफ आफ आर्था जेर्स में मिलता है मिठरीडीज को भी यही सजा मिली और वो इस तरह के दौरान 17 दिनों तक सर्वाइव कर पाया और आखिरकार उसकी मौद हो गई उसकी मौद बलड में पोईजन आ जाने से बताई गई उसके बलड में यह पोईजन कीडों की वज़े से आया था इसमें अपरादी के शरी को हजारों के चेप्टर के एक लाइन में इस्तिमाल किया गया तीन चरणों में दी जाने बाले इस सजा के पहले चरण में गुनहेगार को एक सारवजनिक स्थान पर बांद दिया गया जिससे कि सभी लोग उसे देख सके इसके बाद एक धार-धार चाकु से उसके शरी पर धीरे-धीरे कट लगाया जाता था चानीज लोगों का मानना था कि गुनहेगार को इस तरह टुकडों में सजा देने से उसकी आत्मा कम मरने के बाद भी संपूर नहीं होती कई बार इस सजा को तीन दिनों तक दिया जाता था इसमें गुनहेगार के शरी पर तीन हजार से ज्यादा कट लगाया जाते थी और उसके शरी के अंगों को धीरे-धीरे निकाल लिया जाता था बात में गुनहगार के शरी के अंकों को दवाई की रूप में बेचा जाता था यदि गुनहगार के परिवार पैसे वाला हुआ तो वो घूस देकर अपरादी को एक ही बार में मरवा देता था लीची को पहली बार सन 1890 में कैमरे में रिकॉर्ड किया गया और ये काम विलियम और थर्ट कर्टिस ने किया था हालांकि चीन की सरकार ने 1950 में इस सजा पर बैन लगा दिया था लेकिन इसके बावजूद समाचार पत्र इस सजा को सबके सामने दिया जाता था इसमें प्रशिक्षित हाथी हुआ करते थे जो इसारा मिलते ही गुनाइगार को अपने पैरों के नीचे कुछल देते थे सजा देने का ये तरीका दक्षिन एशिया में श्विलंक का भारत इंडोनेशिया जैसे देशों में यूज किया जाता था इस सजा के बारे में तो शायद आपने सुना भी होगा क्योंकि हमारे देश में भी इस तरह की सजा दी जाती थी खासताओर से मुगलकाल में अपरादियों को इस तरह की सजा देने का प्रावधान था हाथी सबसे ज्यादा भारी भरकम और ताखतवर होता है इसे अपने साथ रखना तो स्टेटस सिंबल की तरह लिया जाता है राजा महाराजा अकसर हाथियों को इसी भाव से पालते थे तो मेधर वीडियो आपको पसंद आई होगी अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए वीडियो पसंद आया तो लाइक जरू करें पहन्ने बाद